वैसे तो हर शहर की अपनी कोई ना कोई डिश मशहूर होती है, लेकिन कुछ डिश है जिनका स्वाद सिर चढ़ने के साथ कुर्र कुर्र कर वाह वाह करता आवाहन करता है। ये है फर्रुखाबाद की पापड़ी। पापड़ी हमारी सुबहकानाश्ता है। जिले में गांव से लेकर शहर तक हर सीजन में ग्राहकों के दिलों पर राज करने वाली पापड़ी यहां बहुत प्रसिद्ध है। चाय पीने के बाद लोगों को पापड़ी के ठेले पर खड़ा देखा जा सकता है। साथ ही साथ जब भूख अधिक लगी होती है तो यह पापड़ी पेट भरने के काम आती है। वैसे पापड़ी या मठरी हर घर की कहानी है, लेकिन इसके इस रूप में प्रसिद्ध होने की अपनी कहानी है। बात सन चौसठ की है। रस्तोगी कॉलेज में एक चपरासी था दुलारे। कुछ ही दिनों बाद उसने ये कहकर नौकरी छोड़ दी कि इस नौकरी से घर नहीं चलेगा, और फिर उसने कॉलेज के बाहर इंटरवल में अपनी पापड़ी की ठिलियां लगानी शुरू कर दी। मुझे याद है पहले दिन मात्र 20 मिनट में उसकी ठिलियां खाली हो गई। उसके बाद उसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। मैंने उससे पूछा था तुम्हें ये आइडिया कहाँ से आया, तो उसने बताया था कि क्रिश्चियन इंटर कॉलेज के बाहर मेरे लड़के ने पापड़ी की ठिलियां लगानी शुरू की थी जो सफल थी। बस फिर क्या था, कॉलेजों के बाहर पापड़ी की ठिलियां लगनी शुरू हो गई। मुझे याद है उस समय एक रुपये में दो पापड़ी मिलती थी। रेसिपी बिल्कुल सिंपल, दो छोटी पापड़ी बीच उबले हुए आलू, चना, मटर, प्याज, मूली, स्वाद अनुसार नमक, मिर्च, धनिया डालकर उसमें नींबू या खटाई डाली जाती है। इस सभी वस्तुओं के मिश्रण को एक पात्र में मिलाया जाता है। उसके बाद इसे दो पापड़ी के बीच रख खाया जाता है। आज लगभग 60 साल बाद फर्रुखाबादी पापड़ी भारत के कई शहरों में पहुंच चुकी है। पापड़ी दालमोट की तरह प्रसिद्धि प्राप्त करने की कोशिश कर रही है। इसे अगर 1964 का स्टार्टअप कहा जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। एक अनुमान के अनुसार शहर के हर नुक्कड़ व चौराहे पर पापड़ी की ठिलियां लगी मिल जाएंगी। स्टॉक छोटा सही लेकिन भारत में लाखों लोगों को रोजगार देने वाला है। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब कर दे व साथ में लगी घंटी अवश्य दबाएं।